घुटने, कमर का दर्द, खून की कमी, आँखों की रोशनी कमज़ोर, दूर का और पास का सही से ना दिखना, पुरुषों में रात को बिस्तर पर टाइमिंग कम लगना अपनी पत्नी के साथ में, इसके अलावा हड्डियों की कमजोरी, आयु को अगर आप लंबा करना चाहते हैं तो हमारी आयुर्वेद की ग्रंथ अष्टांग हृदयम और चरक संहिता के अनुसार आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसा आयुर्वेदिक, एक ऐसा नेचुरल प्रयोग बताने वाला हूँ। चार से पाँच चीज़ों को मिला करके ये होम रेमेडी कोई भी व्यक्ति प्रयोग कर लेता है। दोस्तों, सांड जैसी शक्ति, ताकत, चुस्ती, फुर्ती, आँखों की रोशनी तेज, बालों का झड़ना बंद और हड्डियों की कमजोरी दूर होगी। तो वीडियो को ध्यान से अंत तक अवश्य देखें। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपके एक लाइक से हमारा मोटिवेशन अप होता है। साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटे के बटन को दबा के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में तुरंत मिल जाए। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ यहाँ पे मैंने ली है ड्राई डेट्स, जिसको हम छुआरे भी कहते हैं। दोस्तों, आप लोग क्या कहते हैं, आप इसको खजूर कहते हैं कि छुआरा, मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएँ। ड्राई डेट्स के बीच में दोस्तों प्रचुर मात्रा में calcium, fibre, phosphorus, vitamin A, vitamin B twelve प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो कि हड्डियों की कमजोरी को दूर करके कमर दर्द, पीठ दर्द, पुरुषों में जो टाइमिंग नहीं लगती है, इसके अलावा बहुत कमजोरी आ गई है, उसको ये ठीक करता है। दूसरे नंबर पे यहाँ पे जो हमने चीज़ ली है वो है दोस्तों मामरा गिरी, जो कि देसी बादाम होते हैं ना कश्मीरी, वो वाले मैंने लिए हैं। मार्केट में अमेरिकन बादाम भी आते हैं, वो आपको नहीं लेने, ये चीज़ का ध्यान रखें। आपको दोस्तों लेनी है मामरा गिरी। आगे मैं आपको इसको पीस करके बताऊंगा एक नुस्खा बना करके, जिसमें आपको कांच के डब्बे में इस नुस्खे को स्टोर करना है और तीन महीने तक इसको स्टोर करके रख के प्रयोग कर सकते हैं। बादाम दोस्तों आंखों के लिए, बालों के लिए, कमर पीठ के लिए, हड्डियों के लिए, खून की कमी के लिए, इसके अलावा दिमाग को तेज़ करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। यहाँ पे लगभग मैं क्वांटिटी की अगर बात करूँ तो अगर आप एक सप्ताह के लिए बना रहे हैं, एक हफ्ते के लिए बना रहे हैं, तो 30-30 ग्राम की मात्रा में छुआरे और 30 ग्राम की मात्रा में मामरा गिरी, दोनों बराबर मात्रा में आप लेंगे। दोस्तों, जिनको भी हड्डियों की कमजोरी, जोड़ों का दर्द होता है, राजीव दीक्षित जी कहते हैं कि वात, पित्त और कफ को जो व्यक्ति बैलेंस कर लेता है उसको कभी भी इस प्रकार की समस्या लाइफ में नहीं आती है। तो मैं आपको ये जो नुस्खा बता रहा हूँ ना, इवन बहुत सारे व्याख्यानों में श्री राजीव दीक्षित जी ने भी बताया, लेकिन आप लोग ध्यान नहीं देते हैं। तो उनके अनुसार आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लाइव प्रयोग बना करके दिखा रहा हूँ। तो आपको क्या करना है, रात को सोते समय दोस्तों छुआरे यानी कि जो खजूर हैं, ड्राई डेट्स हैं और बादाम हैं, इनको आपको पानी के बीच में इस तरह से, जैसे आपको मैं लाइव करके दिखा रहा हूँ, आपको कटोरी में भिगो करके रख देना है। फिर अगले दिन सुबह देखिए किस तरह से फूल जाते हैं।
दोस्तों, महात्मा गांधी भी नाश्ते में सुबह 80 साल की एज में भी सुबह पाँच से दस छुआरे लेते थे और बहुत एक्टिव रहते थे। इसके अंदर प्रचुर मात्रा में बहुत ज़्यादा पावर होती है। इस तरह की गुण पाए जाते हैं इसके बीच में। हमारी आयुर्वेद के ग्रंथ अष्टांग हृदय में बताया गया कि जिनको भी जो ऐसे मर्द है ना जो कुछ भी नहीं कर पाते हैं बिस्तर में, दोस्तों उनके लिए रामबाण औषधि है। बस प्रयोग करने का सही तरीका पता होना चाहिए। इसके अलावा जो बहुत ज़्यादा हिलाते हैं उनको दोस्तों हिलाना बंद करना चाहिए। और जो राइट लाइफ होती है, बैलेंस्ड लाइफ होती है, टाइम पे सोना, टाइम पे उठना, जितना शरीर को ज़रूरत है उतना भोजन करना, ये सब चीज़ों का ध्यान रखना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और होशपूर्वक अवेयरनेस से कॉन्शियस होकर के दोस्तों आपको अपनी लाइफ जीनी चाहिए। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जो छुआरे हैं, ड्राई डेट्स हैं, उनके बीच में से जो बीज होते हैं वो मैंने निकाल करके अलग कर दिए हैं। आपको भी दोस्तों इस तरह से छुआरों के बीच में से बीज निकाल करके अलग कर देने हैं। उसके बाद में सबसे महत्वपूर्ण बात, जिनको हड्डियों की कमजोरी, जोड़ों का दर्द और आँखों की कमजोरी होती है और पुरुषों में जो बिस्तर में जिनको टाइमिंग नहीं लगती है, उनको नंगे पैर दोस्तों मिट्टी पे या फिर घास पे चलना बहुत ज़रूरी है, या फिर आप मड बाथ भी ले सकते हैं, क्योंकि दोस्तों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये। हमारा शरीर पांच तत्वों से मिलके बना है, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण तत्व है मिट्टी। तो मिट्टी को अपने भीतर बैलेंस करने के लिए उसके तत्व को दोस्तों बहुत ज़रूरी है कि मिट्टी से संपर्क में रहें आप। बादाम को भी यहाँ पे मैंने छिलके उतार करके लिया है, क्योंकि दोस्तों अगर आप छिलके के साथ में बादाम का प्रयोग करते हैं बिना भिगोए, तो एक तो ये आपके शरीर में गर्मी कर देगा। दूसरी बात दोस्तों, आपको इसके पूरे पोषक तत्व आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं होंगे अगर आप इसको छिलके के समेत यानी कि साथ में सेवन करेंगे। तो ये चीज़ का ध्यान रखें कि छिलका निकाल करके ही आपको इसका सेवन करना है। उसके बाद में आप दो तरह से इसको आपको पीसना है, तो दो तरह से आप इसको पीस सकते हैं। या तो दोस्तों जो पत्थर की खरड़ होती है जिसमें माताएं बहनें चटनी बनाती हैं उसमें, या फिर ये जो मिक्सर ग्राइंडर मैंने लिया है इसमें आप इसको पीस सकते हैं। सबसे बेहतर तो होता है कि आप पत्थर की लंगरी में ही पीसें। जो पत्थर का सिलबट्टा खरड़ होती है उसमें पोषक तत्व डिस्ट्रॉय नहीं होते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ग्राइंडर में पोषक तत्व डिस्ट्रॉय ना हो तो आपको क्या करना है कि धीरे धीरे करके ग्राइंडर को ऑन ऑफ करना, स्लोली स्लोली। अगर आप बहुत तेज़ कर लेंगे तो दोस्तों ये गर्मी छोड़ देगा अपनी और आपको कुछ भी फ़ायदा नहीं होगा इसका सेवन करने का। आप देख सकते हैं यहाँ पे पेस्ट बन करके तैयार हो गई है। जिनको दोस्तों स्टोर करके रखना है ना, वो क्या करेंगे, वो सूखा जो खजूर होता है और साथ में जो सूखा बादाम होता है उसका पाउडर बना लेंगे। और पाउडर बनाने के बाद में रात को पानी में भिगो करके आप इसका सुबह सेवन कर सकते हैं, जैसे मैं आगे आपको वीडियो में बताता हूँ। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि हमारा शरीर पांच तत्वों से मिलके बना है। मिट्टी के बारे में मैंने बता दिया, नंगे पैर आपको चलना है, पानी आपको तांबे के बर्तन का पीना है। दोस्तों बहुत ज़रूरी है, सुबह नीम और हल्दी डाल करके हर व्यक्ति को पीना चाहिए। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे दूध ले लिया है गाय का शुद्ध, आप बिना फैट के भी ले सकते हैं, फैट के साथ भी ले सकते हैं।
इंडक्शन को मैंने मीडियम फ्लेम पे ऑन कर दिया है और यहाँ पे दोस्तों मैंने जैसी हल्का हल्का उबाला आना चालू होने ही वाला होगा, उससे पहले यहाँ पे मैंने जो हमारी पेस्ट बन करके खजूर वाली तैयार हुई है वो दूध के बीच में डाल देनी है आपको इस तरह से। दोस्तों बहुत ज़रूरी है कि जिस तरह से मैं आपको प्रयोग बता रहा हूँ आपको इसी तरह से ही करना है ये। और भैंस का भी दूध अगर आप चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन सबसे बेहतरीन होता है दोस्तों जो देसी गाय होती है ना, साहीवाल नस्ल की या गिर गाय उसकी नस्ल की, वो सबसे बेहतरीन उसका दूध होता है। ए टू काउ मिल्क जिसको हम कहते हैं। यहाँ पे मैंने लगभग दो से तीन इलायची स्वाद अनुसार टेस्ट के लिए बहुत अच्छी खुशबू भी आती है और स्वाद भी बहुत मस्त आता है दोस्तों, इसके बीच में मैंने डाल दिया है। साथ में यहाँ पे मैंने डाला सिनेमन, आप इसको क्या कहते हैं, दालचीनी होती है, दो तरह की मिलती है, तो मैंने जो डाली है आपको भी वही डालनी है। लगभग एक छोटा टुकड़ा दोस्तों, आप देख सकते हैं वीडियो में मैंने कितना डाला और धीरे धीरे करके आपको हिला लेना है दोस्तों इस तरह से। उसके बाद में आधी छोटी चुटकी यानी कि पिंच जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, वो हल्दी आपको इसके बीच में मिला देनी है। हल्दी जोड़ों के दर्द के लिए, घुटनों के दर्द के लिए, कमर पीठ के दर्द के लिए, खून की कमी के लिए, ये नुस्खा आंखों की रोशनी जिनकी कमज़ोर है उनके लिए, और पुरुषों में जो बिस्तर में बिल्कुल भी टाइमिंग नहीं लगा पाते हैं अपनी पत्नी के साथ, उनके लिए नुस्खा बहुत ही कारगर है दोस्तों। इसके बीच में मैंने जितनी भी चीज़ें मिलाई हैं ना, सभी सांड जैसी ताकत देने में आपको सहायता करेंगी। और दोस्तों कितना भी पुराना आपने लंबे समय से अपने जो औजार होता है उसका सत्यानाश किया हो, उसको भी ये सही करने में मदद करता है। अगले नंबर पे स्वाद के लिए, मिठाई के लिए दोस्तों यहाँ पे मैंने डाली है धागे वाली मिश्री। आप चाहें तो डाल सकते हैं, जिनको डायबिटीज़ है वो इसको ना भी डालेंगे तो भी चलेगा, आपकी मर्ज़ी है। मैंने तो यहाँ पे डाली है। और चीनी का प्रयोग आपको बिल्कुल भी गलती से नहीं करना है, ये चीज़ का आपको अच्छे से ध्यान रखना है दोस्तों। इसके अलावा एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि इसका प्रयोग किस तरह से करना है। जिस तरह से मैं आपको बता रहा हूँ अभी हमारी आयुर्वेद की ग्रंथ अष्टांग हृदयम के अनुसार उस तरह से प्रयोग करें। रात को सोते समय दोस्तों हफ्ते में तीन बार इसको प्रयोग करें। अधिक मात्रा में अधिक दिन प्रयोग करेंगे तो नुकसान करेगा, गर्म होता है। तो दोस्तों ये सेवन करने से आपकी सभी समस्याएं आज मैंने वीडियो में बताई हैं वो दूर हो जाएंगी। धन्यवाद।